नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, हम बीमार क्यों पड़ते हैं? बीमारी का जो पीछे का कारण है वो भी जानना बहुत ज़रूरी होता है कि हम बीमार जो पड़े वो क्यों पड़े। देखिए, मौसम अनुसार बैक्टीरिया या वायरस से होने वाले जो रोग हैं वो हमारी इम्यूनिटी को दर्शाता है। अगर हमारा इम्यून सिस्टम सिस्टम स्ट्रांग है तो हमें बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने की ताकत मिल जाती है और हम जो है बहुत कम बीमार पड़ते हैं, जैसे कि मौसमी बुखार, खांसी, जुकाम, नज़ला इत्यादि। तो दोस्तों, जो बड़े मेजर रोग होते हैं उसके जो कारण हैं वो भी मेजर होते हैं, लेकिन हम उन कारणों को अनदेखा करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, वो कारण क्या है? दोस्तों, पहली जो कारण है वो चिंता। अगर चिंता एक ऐसी चीज़ है दोस्तों, अगर उससे ऊपर से जो बिंदी होती है उसको हटा दिया जाए तो वो चिता बन जाती है। और ये शास्त्रों में कहा गया है कि चिंता जो है चिता के समान है। आदमी दिन प्रतिदिन झुलसता रहता है, जलता है। दूसरा कारण है दोस्तों हमारी भागदौड़, और तीसरा कारण है हमारा लाइफस्टाइल, यानी कि हमारी जो दैनिक क्रिया है, हमारा बैठने का काम ज़्यादा है, चलने का काम ज़्यादा है, और उस हिसाब से भी हमें रोग जो है लग जाते हैं। और चौथा जो कारण है दोस्तों, हमारा चौथा कारण जो है वो खान पान। अब आप बोलेंगे कि खान पान से कैसे हो गया? दोस्तों, जो एक बैठ करके काम करता है, पूरा दिन चेयर के ऊपर या पालथी मारकर बैठ के काम करता है व्यक्ति, तो जब उन ऐसे व्यक्तियों का खान पान उस हिसाब से होगा तो उसको वैसे ही वो रोग लग जाते हैं। अगर बहुत भाग दौड़ करने वाला व्यक्ति है, अगर वो उस हिसाब से खान पान करते हैं तो उनको वैसे ही रोग लग जाता है। इसके बाद अगर बात करूं कि कोई जिसको बहुत चिंता है, और वो उसी हिसाब से खान पान करता है तो उनको वैसे ही रोग लग जाते हैं। अब आप यहाँ पे कहेंगे कि मैं हमेशा बात पित्त कफ की बात करता हूँ कि बीमारी के तीन कारण होते हैं। बिल्कुल दोस्तों, और यही तीन जो मैंने चार पहले मेजर कारण बनाए, इन्हीं कारणों से हमारा जो शरीर का वात पित्त कफ जो है वो बिगड़ जाता है और हमें विभिन्न रोगों से पीड़ित होना पड़ता है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर देखें और मैं मैं कहूँगा कि पूरा देखें। देखिए, जनरली तौर पर जो अधिक भाग दौड़ करते हैं, ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो उनको जो एनर्जी वाला भोजन है, जिसमें ज़्यादा कैलोरीज है, वो उनको खाना चाहिए। जिन लोगों को तनाव है, चिंता है, उन लोगों को तला भुना अधिक मिर्च मसाला जो है वो नहीं खाना चाहिए। तनाव जिसको हम बोलते हैं टेंशन, तो टेंशन क्या है? हाइपरटेंशन, हाइपोटेंशन, यानी कि बीपी लाई हाई लो, और इसके बहुत सारे आगे जो है रोग बन जाते हैं। अब इसके बाद आता है दोस्तों जो बैठ के ज़्यादा काम करता है, तो उनके लिए चाहिए दोस्तों, भले ही वो भरपूर पेट खाएं, लेकिन भोजन उनका सुपाच्य होना चाहिए, जो जल्दी पचने वाला हो, ताकि उनका जो बैठ कर के भी, यानी कि बैठे रहने से भी उनका भोजन जो है अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाए। तो दोस्तों अगर आप इस ढंग से थोड़ा सा लाइफस्टाइल चेंज करके अगर करते हैं तो दोस्तों आपको बड़ी से बड़ी बीमारी जो है वो ना लगने का एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है, अगर आप इस थोड़ी सी चीज़ को फॉलो करेंगे तो। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।